हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जादूगर की एक और जादूगिरी देखेंगे। ये गेम उन्होंने हैरी फोला के सामने उन्नीस सौ सतहत्तर में खेली थी, जहां पे जादूगर ने King's Indian Attack खेला है against Leningrad Dutch formation. So okay, Mikhail Tal ने गेम की शुरुआत नाइट एफ थ्री से की। उनके ओपोनेंट है दोस्तों हैरी फोला, जिन्होंने रिप्लाई दिया F five and now G three, knight F six, bishop G two, G six, castling shot, bishop G seven and D three. So देखिए ये जो है King's Indian attack formation against Leningrad Dutch, जहाँ पे ब्लैक ने डी सिक्स खेला and now knight to C three, E five and now E four, F captures E four, D captures E four and now castling shot and bishop E three. Normally हम bishop E three E three जो है वो एच थ्री के बाद खेलते हैं, बट यहाँ पे knight to F six possible नहीं है, क्योंकि उसमें क्या होगा दोस्तों, बिशप जी फाइव आ जाएगा एंड then आपको नाइट एफ सिक्स बाद में वापस खेलना पड़ेगा। अदरवाइज अपना जो है की डिफेंडर बिशप उसको एक्सचेंज माइट भी करना पड़ेगा या क्वीन मूव करनी पड़ेगी। सो बेसिकली उस बिशप को जो है वो नाइट हैरेस नहीं कर सकती और यहाँ पे हम जो है अब क्वीन डी टू आराम से खेल सकते हैं। सो, इसीलिए बिशप टू ई थ्री के बाद नाइट जी फोर पॉसिबल नहीं है। Knight to C six black ने खेला and now queen to D two. Again knight G four जैसी मूव पॉसिबल नहीं है क्योंकि उसमें भी बिशप जी फाइव आ रहा है। King H eight and now H three, bishop to E six and now rook A to D one, queen to D seven. So now knight to G five, क्योंकि पॉन ऑन एच थ्री पे अटैक था और यहाँ पे हमने जो है बिशप पे अटैक किया है। So bishop C four, so rook पे अटैक है दोस्तों। So rook F to E one and now H six, knight पे अटैक किया है, knight to F three and now G five, H four, G four and now knight to H two, knight to G eight क्योंकि पॉन ऑन एच सिक्स पे अटैक था and now knight to D five. Mikhail Tal ने अपनी नाइट को सेंट्रलाइज किया और यहाँ पे बिशप कैप्चर्स डी फाइव जो है वो पॉसिबल है, जिस केस में pawn captures on D five के बाद नाइट डी फोर एंड हम जो है उस डी फोर वाली नाइट को कैप्चर कर सकते हैं क्योंकि सेम नाइट दोस्तों आगे चल के एफ थ्री पे जा रही है। सो डेडली नाइट बन जाती। सो के पॉन कैप्चर्स के बाद अब डी फाइव पे पॉन होने की वजह से ई सिक्स स्क्वायर जो है उसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं with rook E six and after rook A to E eight. यहाँ पे जो है हम रुक डबल कर सकते हैं और जब भी ब्लैक कैप्चर करता है हम पॉन से कैप्चर करेंगे और वहाँ पे हमारे पास जो है एक काफ़ी बढ़िया सा पास पॉन बन जाएगा। So knight to D five के बाद गेम में खेला गया knight to D four. Again दोस्तों ये नाइट जो है वो काफ़ी जो है यहाँ पे एफ थ्री पे डेडली बन सकती है। सो इसलिए Mikhail Tal ने उस नाइट को कैप्चर कर दिया। बट उससे पहले देखते हैं कि नाइट टू डी फाइव के बाद क्या इस पॉन को कैप्चर किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि पॉन पुश में बिशप ट्रैप हो सकता था। So okay, knight D four and now bishop captures on D four, E captures on D four and now knight to F four. और दोस्तों इस पोजीशन में देखिए एक छोटी सी ट्रिक है। ट्रिक ये है कि नाइट एफ फोर हमने जी सिक्स पे अटैक किया है, सो बिशप जो है वो एफ सेवन पे गया और यहाँ पे अब ट्रिक ये है कि हम पॉन जो है जी फोर पे कैप्चर करना चाहते हैं, जिसमें जब क्वीन से कैप्चर होगा then क्या होगा, बिशप टू एच थ्री और उसके बाद क्वीन के पास एक ही मूव बचेगी, क्वीन टू एफ थ्री। मैं आपको दिखाता हूँ, knight captures, queen captures, bishop to H three एंड क्वीन जो है वो सिंपली एफ थ्री पे जाएगी, जहाँ पे वाइट जो है रिपीटेशन कर सकता है और ड्रॉ हो रही है, राइट। अगेन जो है G four and again bishop H three. But दोस्तों अज्यूम करो कि इसी पोजीशन में वाइट की क्वीन कहीं और है, then रुक डी थ्री खेल के हम जो है क्वीन को ट्रैप कर सकते हैं। सो, इसलिए Mikhail Tal ने पहले खेला बिशप टू एफ सेवन के बाद क्वीन टू ए फाइव। इस पोजीशन में उन्होंने जी फोर पे कैप्चर नहीं किया एंड आफ्टर सी फाइव अब उन्होंने जो है knight captures on G four खेल दिया। रीज़न ये है कि queen captures G four and then bishop H three, queen F three and rook to D three queen trap हो गई। So knight captures on G four के बाद बी सिक्स क्वीन पे अटैक है, but now queen to A three. So Mikhail Tal के पास दोस्तों एक एक्स्ट्रा पॉन है और प्लस आ, उनके दोनों नाइट जो है वो ब्लैक के किंग के काफ़ी नज़दीक है, उनकी पोजीशन में कोई जो है इतनी बड़ी वीकनेस नहीं है। सो, ये पोजीशन जो है डेफिनेटली वाइट के लिए यहाँ पे अच्छी है। यहाँ पे bishop to E five black ने खेला एंड now Mikhail Tal ने खेल दिया knight captures on E five and यहाँ पर d captures on E five, knight to D three, pawn on E five पे अटैक है। So rook A to E eight and now Mikhail Tal ने खेला सी थ्री, जबकि उधर rook A to E eight के बाद स्टॉकफिश सजेस्ट कर रहा है कि एफ फोर खेला जा सकता है, जिसमें से pawn captures F four, then knight captures on F four और नाइट टू ई सेवन। अब जो है जी सिक्स स्क्वायर को ओवर प्रोटेक्ट कर रहे हो, बट then जो है वो ई फाइव खेला जा सकता है और यहाँ पे वाइट का पास पॉन जो है वो आगे चल के डेडली बन सकता है। बट दोस्तों गेम में Mikhail Tal ने रुक ए टू ई एट के बाद सी थ्री खेला और यहाँ पे ब्लैक ने पहले खेला bishop to H five, rook पे अटैक किया और अब रुक टू डी टू, रुक को सेव किया। और इस पोजीशन में दोस्तों स्टॉकफिश सजेस्ट कर रहा है कि ब्लैक को क्वीन टू डी सिक्स खेलना चाहिए ताकि जब भी Mikhail Tal डी फोर पे कैप्चर करे वो क्वीन कैप्चर्स डी फोर खेल पाए। रीज़न ये है कि हम नाइट को पिन कर रहे हैं, साथ साथ जो है एफ टू पे प्रेशर भी बना रहे हैं। जबकि रुक टू डी टू के बाद गेम में खेला गया क्वीन टू जी सेवन। अब इससे क्या हुआ दोस्तों, या तो Mikhail Tal को यहाँ पे पास पॉन मिल रहा है या फिर जो है सी फाइल पे काफ़ी बड़ी एक्टिविटी मिल रही है, क्योंकि pawn captures on D four के बाद से आप जो है ई कैप्चर्स ऑन डी फोर खेलते हो, then pawn to E five और Mikhail Tal का पास पॉन जो है आगे चल के डेंजरस बन सकता है। उनका बिशप भी जो है अब ओपन हो चुका है। जबकि C captures on D four के बाद गेम में खेला गया C captures on D four, but उसकी वजह से अब जो है सी फाइल पर Mikhail Tal के रुक जो है वो एक्टिव हो सकते हैं। सो Mikhail Tal ने यहाँ पे खेला rook to C two and now bishop to F three और इस पोजीशन में ऑफकोर्स आप जो है bishop captures on F three करके खेल सकते हो, बट Mikhail Tal ने बिशप टू एच थ्री खेला and now knight to F six और अब बिशप की पोजीशन इंप्रूव की with bishop to F five and now knight to H five, king H two, क्योंकि नाइट टू एच फाइव में दोस्तों थ्रेट है सिंपली उधर knight captures and then pawn captures and then queen captures और वहाँ पे जो है ब्लैक को काफ़ी अच्छा अटैक मिल रहा है। सो किंग एच टू और इस पोजीशन में दोस्तों ब्लैक ने खेल दिया rook captures on F five. But दोस्तों ब्लैक का ये डिसीजन जो है वो टोटली गलत है एक्शन सेक्रीफाइस का। अगर आप में से कोई जो है सूर्यशेखर गांगुली को फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि उन्होंने क्लास में बोला था कि जब आप बोर्ड पे चेस खेलते हो, राइट, आपका की जो भी होता है कि आप हर पोजीशन में जो है बेस्ट मूव फाइंड करने की ट्राई करो, और वो करने के लिए आपको जो है इमोशनली स्टेबल रहना पड़ता है, आपको टोटली रैशनली सोचना पड़ता है। तो जब आप रैशनली नहीं सोचते हो तब क्या होता है कि आपसे गलती होती है। सो, यहाँ पे प्योरली क्या हो रहा है कि ब्लैक एक पॉन डाउन था, राइट, इसलिए ब्लैक जो है ये डेस्परेट ट्राई कर रहा है, वहाँ पे वो रैशनली अब नहीं सोचने लगा है, वो जो है जस्ट इमोशनली सोचने लगा है, जिसकी वजह से उन्होंने ये मूव खेली। बट ये मूव जो है दोस्तों वो टोटली रॉन्ग है, क्योंकि pawn captures on F five के बाद ब्लैक के पास कोई अटैकिंग रिसोर्सेज ही नहीं है। ब्लैक ऑफकोर्स अपने पॉन रोल कर सकता है, but rook on E one की वजह से उनका पॉन ऑन ई फोर जो है वो पिन रहेगा। सो ब्लैक ने पॉन ई फोर तो खेला, बट उसका कोई बेनिफिट नहीं है। यहाँ पे Mikhail Tal ने खेल दिया क्वीन टू डी सिक्स, उनका आइडिया है रुक टू सी सेवन का, and now knight to F six, but now rook to C seven, and now दोस्तों pawn captures on D three black ने खेला। बट यहाँ पे अब जो है चार मूव में बाई फोर्स चेकमेट हो रही है, जो कि Mikhail Tal ने मिस की है। बट वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए आप कैसे चार मूव में चेकमेट कर सकते हो। रेडी दोस्तों, यहाँ पे Mikhail Tal चाहे तो queen captures on F six खेल सकते थे, जिस केस में अगर queen capture F six then rook captures on E eight and then queen F eight and then rook captures F eight जो है चेकमेट हो रही थी, और pawn captures on D three के बाद आ, जो है queen captures on F six, और यहाँ पे से आप जो है पहले रुक को कैप्चर करते हो, then simple है queen captures G seven mate हो रही है। But anyways pawn captures on D three के बाद Mikhail Tal ने यहाँ पे खेला rook captures on G seven and after king captures on G seven just rook captures on E eight, और यहाँ पे दोस्तों ब्लैक ने रेजिग्नेशन दे दिया क्योंकि बाई फोर्स चेकमेट हो रही है। से आप यहाँ पे खेलते हो knight captures E eight, but then आप queen to E seven check, king G eight जाओ या एच एट जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता, queen captures on E eight check, king G seven and then queen to E seven check. Again दोस्तों कहीं पे भी जा सकते हो जी एट या एच एट, बट कहाँ पे भी आप जाओ सिंपली जो है पॉन एफ सिक्स पुश हो रहा है और बाद में जो है जी सेवन पे चेकमेट हो रही है। सो, इसीलिए Mikhail Tal ने जब rook captures on E eight खेला इस पोजीशन में एक्चुअली ब्लैक ने रेजिग्नेशन दे दिया। सो, दोस्तों कैसी लगी आपको Mikhail Tal की ये गेम और आज का ये वीडियो? I hope मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। पसंद आए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।